हाय गाइस, मेरा नाम है हितेश और आप देख रहे हैं यूनिक आइडियाज। तो गाइस आज की इस video main apko पांच ऐसी setting बताऊंगा जिनको करना नए क्रिएटर के लिए बहुत ही ज़्यादा important है जब भी वो अपना नया चैनल शुरू करते हैं, क्योंकि शुरुआत के दिनों में एक नए क्रिएटर को बूस्ट की ज़रूरत होती है, जो उनको ये वाली जो पांच setting है उससे उनको बूस्ट मिलता है और उनके सब्सक्राइबर गेन होते हैं, उनके चैनल पर व्यूज़ आते हैं और उनका चैनल धीरे धीरे grow होता है। तो गाइज नए क्रिएटर के लिए ये video काफ़ी ज़्यादा important होने वाला है। अगर वो शुरुआत के दिनों में ये पांच setting करते हैं तो उनका चैनल जल्दी से grow होगा और जल्दी से grow होकर वो अपने चैनल को मोनेटाइज कर लेंगे। तो गाइस video को प्लीज़ पूरा देखिए और टाइम को ना वेस्ट करते हुए जल्दी से video को शुरू करते हैं। तो गाइस शुरुआत के दिनों में जो भी नया क्रिएटर होता है उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, उनके सब्सक्राइबर काउंट भी कम होते हैं, उनके चैनल पे व्यूज़ भी कम आते हैं और उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है कि उनका चैनल grow नहीं हो रहा। तो गाइस ये वाली जो पांच setting है आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ और ध्यान से सुन लीजिए। जो भी नया क्रिएटर है अगर वो शुरुआत के दिनों में ये वाली पांच setting करते हैं तो उनका चैनल नॉर्मल grow होने के बजाय थोड़ा तेज़ी से grow होगा और उनके सब्सक्राइबर काउंट भी बढ़ेंगे, उनके चैनल पे व्यूज़ भी आएंगे, उनका चैनल भी grow होगा। तो आपको बताता हूँ कौन सी ये पांच setting है और जो भी नया क्रिएटर है video को प्लीज़ पूरा देखिए, तभी आपको पता चलेगा कौन सी ये पांच setting है। तो गाइस सबसे पहली setting आपने क्या करनी है, आप अपने YouTube चैनल पे जाके YouTube स्टूडियो पे जाके वहाँ पे setting है और चैनल की ऑप्शन है, वहाँ पे अपने जो कीवर्ड डालने हैं, एक तो अपने अपने चैनल का नाम डालना है, दूसरा अपने अपने चैनल के नाम से रिलेटेड जितने भी चैनल हैं उनका नाम डालना है। आप YouTube पे सर्च कर सकते हो अपने नाम, जैसे आप अपना नाम लिखोगे वहाँ पे एंटर लगाओगे तो जितने भी चैनल शो होगे आपसे नाम से रिलेटेड, तो आपने उनके नाम डालने हैं। साथ में आपने जो अपने चैनल के जितनी भी video बनाई है उनके कीवर्ड भी डालने हैं, ताकि जब भी वो कोई सर्च करे आपका नाम तो जितने भी चैनल रैंक कर रहे हैं तो आपका नाम कहीं ना कहीं आएगा। तो इससे क्या होगा, आपका चैनल जल्दी से जल्दी सर्च में आएगा और आपका चैनल ऊपर धीरे धीरे सर्च में ऊपर आना शुरू होगा। क्योंकि काफ़ी सारे जैसे क्रिएटर है जिनका नाम अगर आप सर्च करो तो उनका कहीं भी नहीं आता, उनका चैनल शो ही नहीं होता। तो इसका आपको बेनिफिट होगा, जब भी आप जब भी कोई नाम आपका सर्च करेगा या किसी और का नाम सर्च करेगा तो कहीं ना कहीं आपका चैनल ऊपर रैंक पे आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो पहली setting आपने क्या करनी है, कीवर्ड में अपने नाम, अपना नाम, चैनल का नाम डाल के अपने चैनल से रिलेटेड जितने भी नाम हैं उनके नाम डालने हैं, साथ में अपने जितने भी video उनके कीवर्ड भी आपने डालने हैं। तो गाइस दूसरी setting आपने क्या करनी है, आपने अपने सब्सक्राइबर काउंट को हाइड करके रखना है, क्योंकि काफ़ी सारे आपने देखा होगा जो क्रिएटर हैं या व्यूअर है जब भी किसी दूसरे चैनल पे जाते हैं वो सबसे पहले उसके सब्सक्राइबर देखते हैं। अगर उसका सब्सक्राइबर काउंट कम होता है तो उसके चैनल पे व्यू विजिट द्वारा नहीं करते और उनकी video नहीं देखते, और जिनके सब्सक्राइबर काउंट ज़्यादा होते हैं, जिनके चैनल पे व्यूज़ ज़्यादा होते हैं, वो उनको ज़्यादा विजिट करते हैं, क्योंकि वो समझते हैं जिनके सब्सक्राइबर कम है उनको कुछ नहीं पता, जिनके सब्सक्राइबर ज़्यादा है उनको काफ़ी नॉलेज है और वो अच्छे लेवल पे, इसलिए उनके सब्सक्राइबर ज़्यादा है। कम से कम आप वन के तक तो अपने सब्सक्राइबर हाइड करके रखो और उसके बाद आप अनहाइड कर सकते हो। तो सबसे पहले आपने जो दूसरी setting है आपने ये वाली करनी है कि अपने सब्सक्राइबर काउंट आपने हाइड करके रखने हैं।
कम से कम वन के होने तक तो हाइड करके रखें, उसके बाद आप, आपकी मर्जी है, आप अनहाइड करना चाहो तो कर सकते हो। तो गाइस तीसरी setting आपने क्या करनी है, अपने चैनल को वेरीफाई करना है अपने फ़ोन नंबर से। तो गाइस वेरीफाई होने का फ़ायदा यह होगा कि जब तक आप अपने चैनल को वेरीफाई नहीं करोगे अपने नंबर से, तब तक आप अपना कस्टमाइज थंबनेल नहीं लगा सकते। तो चैनल को सबसे पहले आप वेरीफाई करके फिर उसके बाद आप अपना कस्टमाइज जितना भी आप एडिट करके थंबनेल जो भी लगाते हो वो आप लगा सकते हो। तो तीसरी जो setting है, आपने अपने चैनल को वेरीफाई करवाना है। तो गाइस चौथी जो important setting है, आपने अपने चैनल की कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। आपने देखा होगा आप अपने YouTube चैनल पर जाओगे, वहाँ पे एक कैटेगरी की ऑप्शन होती है, वहाँ पे काफ़ी सारे जो उन्होंने दी कैटेगरी दी होती है, जैसे कि ब्लॉग और एंटरटेनमेंट और actor, music, science and technology. तो गाइज आपने अपनी कैटेगरी के हिसाब से आपने अपनी कैटेगरी चूज़ करके वहाँ पे करना है, ताकि YouTube उसी कैटेगरी को आपकी वीडियो सजेशन में दे और आपका चैनल जल्दी से grow. सपोज कीजिए मेरी जो YouTube जो कैटेगरी है वो है YouTube की, तो मेरी कैटेगरी होगी साइंस एंड टेक्नोलॉजी, तो मैं उसी को सिलेक्ट करके अपना सेव करूँगा ताकि YouTube आगे जितनी भी मेरी कैटेगरी के जो क्रिएटर हैं उनको सजेशन में मेरी वीडियो दे। तो चौथी जो important setting है, आपने अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। तो गाइस पांचवी जो setting है, आपने क्या करना है, आपने अपनी जब भी वीडियो अपलोड करते हो वहाँ पे अपनी लैंग्वेज ज़रूर सेलेक्ट करनी है। अगर आपने हिंदी में वीडियो बनाई है तो हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, अगर आपने इंग्लिश में बनाई है तो इंग्लिश करनी है, ताकि उस कैटेगरी के लोगों तक वो अपनी जो वीडियो है आपकी वो YouTube पहुंचाए, ताकि जितने भी व्यूअर हैं जो इंग्लिश समझते हैं तो इंग्लिश काफ़ी कंट्रीज ऐसी होती है जहाँ पे इंग्लिश चलती है, जो काफ़ी कंट्री ऐसी होती है जहाँ पे हिंदी मोस्टली चलती है, तो YouTube उसी हिसाब से सजेशन में देता है। तो आपने अपनी लैंग्वेज ज़रूर सेलेक्ट करनी है। अगर आपने सबटाइटल भी यूज़ किया है तब भी आपने उस पर अपनी लैंग्वेज है वो आपने मेंशन ज़रूर करनी है, ताकि YouTube उसी कैटेगरी को और उसी लोगों को आपकी वीडियो सजेशन में दे, ताकि आपका चैनल जल्दी से grow हो जाए। तो भाई उम्मीद है जो भी नया क्रिएटर उनको ये पांच setting समझ आ गई होगी और वो जल्दी से अपनी जो ये वाली चैनल पे पांच setting ज़रूर करेंगे और अपने चैनल को grow करेंगे। तो गाइज वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें, और चैनल पर नहीं है तो यार चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ऐसी इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो मिलते हैं एक नए video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।